Hello students, welcome back to Talent Scout Academy. आज हम 10th class mathematics chapter number 2 polynomial की एक्सरसाइज 2.4 करेंगे। एक्सरसाइज 2.4 ऑप्शनल है, जिन बच्चों ने मैथ स्टैंडर्ड ली है उनके लिए टॉपिक कवर करना ज़रूरी है। इस एक्सरसाइज को स्टार्ट करने से पहले हम क्यूबिक polynomials की बेसिक नॉलेज ले लेते हैं। देखिए क्यूबिक पॉलिनोमियल क्या होता है। क्यूबिक पॉलिनोमियल जिस पॉलिनोमियल की हाईएस्ट डिग्री 3 हो, जिसकी घात 3 हो, तो उसको हम क्यूबिक पॉलिनोमियल यानी कि त्रिघात बहुपद कहते हैं। और इसको रिप्रेजेंट करते हैं ए एक्स की पावर थ्री, बी एक्स की power two plus C x plus में डी। तो ये हमारा क्यूबिक पॉलिनोमियल है जिसकी हाईएस्ट डिग्री 3 हो, जिसकी घात 3 हो, उसको हम क्यूबिक पॉलिनोमियल कहते हैं। ए, बी और सी ये कोफिशिएंट होते हैं एक्स के, ए, बी और सी। ए एक्स की पावर 3 का कोफिशिएंट है, बी एक्स की पावर 2 का कोफिशिएंट है, सी एक्स का कोफिशिएंट है, गुणांक बोलते हैं इनको। शून्यांक, जब हम इस क्यूबिक पॉलिनोमियल को सॉल्व करते हैं तो इसके 3 जीरोस आते हैं। जितनी डिग्री होती है जीरोस भी उतने ही आते हैं। 3 डिग्री होगी, 3 घात होगी तो 3 जीरो, 2 डिग्री होगी तो 2 जीरो। यहाँ पे पावर 3 है, क्यूबिक पॉलिनोमियल है, तो इसके जीरोस भी 3 आएंगे, यानी कि इसके solution जो होगा वो 3 आएंगे। तो इस solution को हम बोलते हैं अल्फा, बीटा एंड गामा। जो इनके जीरोस आते हैं उनको अल्फा, बीटा और गामा कहते हैं। देखिए क्यूबिक पॉलिनोमियल में अगर हमें सम ऑफ जीरोस निकालना, sum of zeros alpha plus beta plus gamma, तो ये होता है माइनस बी अपॉन में ए, माइनस बी अपॉन में ए, यानी कि coefficient minus coefficient of x की पावर 2 अपॉन में कोफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर 3, माइनस बी अपॉन में a sum of zeros. Product of zeros, product of zeros यानी कि शून्यांकों का गुणनफल alpha into beta into gamma equal होता है सी अपॉन में ए, यानी कि कोफिशिएंट ऑफ एक्स अपॉन में कोफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर 3। इसी प्रकार sum of product of zero taken two at a time, दो अलग अलग शून्यांकों के गुणनफलों का जो योग होता है, जैसे alpha plus beta, beta plus gamma, gamma plus alpha, इनका सम होता है माइनस डी अपॉन में ए माइनस डी अपॉन में ए कांस्टेंट और कोफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर 3। तो इस तरीके से जो क्यूबिक पॉलिनोमियल हो, अगर सम पूछा जाए तो माइनस बी अपॉन में ए, प्रोडक्ट पूछा जाए तो सी अपॉन में ए, और अगर उनके दो जीरोस के प्रोडक्ट का सम पूछा जाए तो माइनस डी अपॉन में ए। तो इस तरीके से क्यूबिक पॉलिनोमियल को सॉल्व किया जाता है। चलिए इसी बेस पे कुछ क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। इसका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में कह रहा है verify the number alongside of the cubic polynomial below are their zeros, also verify the relationship between the zero and the coefficient in each case. सबसे पहले हमें ये पता लगाना है कि 1 अपॉन में 2, 1 और माइनस का 2 इस बहुपद, इस polynomials के शून्यांक है या नहीं, यानी कि इसके जीरोज हैं या नहीं।
इसके बाद हमें रिलेशनशिप निकालना है जीरो और कोफिशिएंट के बीच। तो सबसे पहले हमें ये पता लगाना है कि वन अपॉन में टू माइनस वन और माइनस टू इस पॉलिनोमियल क्यूबिक polynomials के जीरोस है या नहीं। तो हम पहले वन अपॉन में टू एक्स की जगह रिप्लेस करके देखते हैं वन अपॉन में टू, अगर इसका आंसर जीरो आता है तो ये इसके जीरो होगा। अगर वन रख के देखते हैं और माइनस का टू, पहले एक्स की जगह हम वन अपॉन में टू रखेंगे, फिर वन रखेंगे और माइनस टू। अगर इनका आंसर जीरो आता है तो ये गिवन polynomials के जीरोस होंगे, अदरवाइज नहीं होंगे। तो सबसे पहले आप इस पॉलिनोमियल क्यूबिक पॉलिनोमियल को पी एक्स मान लीजिए। P x equal to two x की पावर थ्री एक्स की power two minus five x plus two. सबसे पहले आप वन अपॉन में टू रखिए, x equal to one upon में टू। एक्स के जगह आप रिप्लेस करेंगे वन अपॉन में टू, टू वन अपॉन में टू की पावर थ्री प्लस वन अपॉन में टू की power two minus five one upon में टू प्लस, इस तरीके से रिप्लेस करने के बाद अब इसको सॉल्व करना है और हमें अपना आंसर देखना है। टू वन अपॉन में टू की पावर थ्री, ये वन अपॉन में एट हो जाएगा, ये वन अपॉन में फोर माइनस फाइव अपॉन में टू प्लस टू। आप इसको सॉल्व कीजिए, टू से गया तो वन अपॉन में फोर आ जाएगा, two four the eight plus one upon में फोर माइनस फाइव अपॉन में टू प्लस का टू। सॉल्व कीजिए, एलसीएम लीजिए, फोर आएगा यहाँ पे, वन प्लस वन माइनस यहाँ पे टेन आ जाएगा और यहाँ पे प्लस का एट, पी वन अपॉन में टू, एट नाइन और टेन, ये हो गया टेन माइनस टेन अपॉन में फोर, पी वन अपॉन में टू इक्वल टू, ये आप जीरो अपॉन में फोर इक्वल टू। तो इस प्रकार हमने वन अपॉन में टू जब रिप्लेस किया एक्स की जगह तो इसका आंसर जीरो आ रहा है। तो वन अपॉन में टू इस गिवन पॉलिनोमियल का एक जीरो होगा। अब हमें ये पता लगाना है कि क्या एक इस गिवन पॉलिनोमियल का जीरो है या नहीं। तो अब हमें x की जगह एक पुट करके देखना है। नाउ अगेन हमें अब x की जगह पहले पी एक्स उतारिए आप, p x equal to two x की पावर थ्री प्लस एक्स की power two five x plus का टू। अब हमें x की जगह रिप्लेस करना है one, x equal to one, x की जगह वन रिप्लेस कीजिए, टू एक्स की जगह वन प्लस वन की power two minus five one plus two, P one ये आपका टू हो जाएगा, प्लस का वन माइनस का फाइव प्लस का टू, पी वन ये भी आपका फाइव माइनस फाइव ये भी आपका जीरो आ गया। तो उसका मतलब एक वैल्यू रखने के बाद अगर हम x की जगह वन अपॉइंट टू रखते हैं तो भी हमारा आंसर जीरो आ रहा है, एक रखने पे तो भी हमारा जीरो आंसर आ रहा है। उसका मतलब वन अपॉइंट में टू और वन इस गिवन पॉलिनोमियल के जीरोस हैं। अब हमें माइनस टू रख के देखना है कि इसका जीरोस है या नहीं, तो माइनस टू रख के देखते हैं। अब हमें x की जगह माइनस का टू रिप्लेस करके रखना है, तो जहाँ पर x है आप पहले माइनस टू रिप्लेस कर दीजिए, टू टू एक्स की जगह माइनस टू रिप्लेस कीजिए, प्लस माइनस टू का whole square five minus two plus two, two की पावर थ्री है और ये माइनस में है, जिसकी डिग्री ओड होती है हमेशा आंसर माइनस में आता है, तो इसकी डिग्री ओड है तो ये माइनस में आएगा, यानी कि टू माइनस में एट। इसकी पावर इवन होती है, अगर माइनस में है तो वो की पावर इवन है तो ये प्लस का हो जाएगा टू टू द फोर, ये माइनस ये minus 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 plus plus का टेन प्लस का two, two eight the minus sixteen plus ये भी आपका सिक्सटीन हो गया, पी माइनस का टू इक्वल टू जी, यानी कि जब हमने वन अपॉन में टू रखा, वन रखा और माइनस का टू रखा तो वो तीनों आंसर हमारा जीरो आ रहा है। तो इसका मतलब वन अपॉन में टू, वन और माइनस का टू गिवन पॉलिनोमियल का जीरो है, यानी कि दिए गए बहुपद का शून्यांक है। तो वन अपॉन में two, one and minus two are zeros of the given polynomial. Given polynomial का ये जीरो यानी कि शून्यांक होगा। अब हमें वेरीफाई करना है, वेरीफाई करके हमें ये पता लगाना है कि जो हमारा कोफिशिएंट है और जो जीरोस हैं उनके बीच रिलेशनशिप ट्रू है या फॉल्स है। तो सबसे पहले हमें वेरीफाई करना, वेरीफाई करते हैं। वेरीफाई करने के लिए पहले आप अपने जो जीरोस दिए हैं उनको उतार लीजिए। हमारे जीरोस थे गिवन है जो अल्फ़ा, बीटा और गामा। जो हमारे जीरोस दिए हुए हैं वो दिए हुए हैं वन अपॉन में टू, वन और माइनस का टू, ये हमारे जीरोस हैं। अब पहले इक्वेशन उतार लीजिए। हमारी जो इक्वेशन है, इक्वेशन है टू एक्स की पावर थ्री प्लस एक्स की power two minus five x plus का टू, ये हमारी इक्वेशन है। देखिए ये कोफिशिएंट होते हैं, तो ये ए, ये बी, ये सी और ये डी। हमें वेरीफाई करना है तो पहले देखते हैं सम ऑफ जीरोस क्या होते हैं। Sum of zeros alpha plus beta plus gamma, alpha plus beta plus gamma, alpha one upon में टू प्लस बीटा और माइनस में, यानी कि तीनों जीरोस का सम। इन तीनों जीरोस का सम करते हैं, एलसीएम ले लीजिए, टू आएगा, one plus two minus two. तो आप सॉल्व करते हैं, तो सॉल्व करने पे ही आएगा टू से टू गया वन अपॉन में टू। अब देखिए सम ऑफ जीरोस होता है माइनस बी अपॉन में ए, सम ऑफ जीरोस होता है माइनस बी अपॉन में, सम ऑफ जीरोस होता है माइनस बी अपॉन में ए, माइनस फोर में से प्लस थ्री जाता है तो माइनस वन अपॉन में टू आएगा, जो हमारे माइनस बी अपॉन में ए के इक्वल है। माइनस बी यानी कि एक का कोफिशिएंट एक है, अपॉन में टू, माइनस वन अपॉन में टू, माइनस बी अपॉन में ए के इक्वल है। तो सम ऑफ जीरोस तो हमारा वेरीफाई हो गया। अब हम यहाँ निकालते हैं product of zeros. Product of zeros alpha into beta into gamma, one upon में टू इंटू वन और इंटू माइनस का टू। आप इसको सॉल्व कीजिए, टू से टू कट जाएगा तो यहाँ बचेगा आपका माइनस वन, माइनस वन और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस होता है ये इस, किसके इक्वल है, माइनस डी अपॉन में ए के। देखिए माइनस डी टू अपॉन में टू, टू अपॉन में टू वन होता है, पर माइनस डी बोला हुआ है तो डी की जगह आप माइनस का टू अपॉन में टू, तो आपका आंसर वन आएगा। तो इस तरीके से हमारा जो प्रोडक्ट ऑफ जीरोस है वो भी वेरीफाई हो चुका है। अब हमें, अब हमें निकालना sum of product of two zeros, यानी कि दो अलग अलग शून्यांकों के गुणनफल का हमें सम निकालना है। तो देखिए सम निकालने के लिए हमें alpha into beta plus beta into gamma plus gamma into alpha, आप इनकी मल्टीप्लाई कर लीजिए। अल्फा, अल्फा वन अपॉन में टू, वन प्लस वन माइनस का two plus minus two one upon में टू। अब इनकी मल्टीप्लाई कर लीजिए, क्या आ जाएगा वन अपॉन में टू माइनस का टू, माइनस टू से माइनस टू गया माइनस का वन। अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए, ये माइनस टू की मल्टीप्लाई वन से होगी तो माइनस का टू आ जाएगा, माइनस टू से टू गया तो माइनस का वन आ जाएगा। अब इसको सॉल्व कीजिए, एलसीएम आ जाएगा टू, एक माइनस का फोर और माइनस का टू। सॉल्व कीजिए, वन माइनस का सिक्स अपॉन में टू, वन माइनस सिक्स यानी कि माइनस फाइव अपॉन में टू। अब ये हमारा आंसर है माइनस फाइव अपॉन में टू। ये माइनस फाइव अपॉन में टू किसके इक्वल है, the product of two zero, जो sum of product of two zeros किसके इक्वल होता है, सी अपॉन में ए, सी अपॉन में ए। हमारा सी क्या है, माइनस का फाइव अपॉन में ए, यानी कि माइनस फाइव अपॉन में ए, और हमारा आंसर भी क्या है, माइनस फाइव अपॉन में ए। तो इस तरीके से हमारा जो प्रोडक्ट है वो भी वेरीफाई हो गया। तो हमने इसमें ये पता लगाया कि सम ऑफ जीरो, हमने ये पता लगाया कि जो गिवन डिजिट्स थे वो उसके जीरोस थे या नहीं। हमारा आंसर पुट करने हमेशा एक्स की वैल्यू रखने पर आंसर जीरो आया तो उसके जीरोस हो गए। और हमने वेरीफाई भी करके देख लिया कि जो इनके जीरोस हैं और जो कोफिशिएंट ऑफ एक्स है वो भी आपस में इक्वल है। इस तरीके से वेरीफाई हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट करते हैं। इसके नेक्स्ट पार्ट में भी यही कह रहा है कि ये जो गिवन पॉलिनोमियल है क्यूबिक polynomials के टू, वन और वन इसके जीरोस हैं या नहीं है। तो सबसे पहले हम इसको पी एक्स मान लेते हैं, लेट कर लेते हैं जो पॉलिनोमियल है उसको पी एक्स मान लेते हैं। P x equal to X की power three minus four x की पावर टू प्लस का फाइव एक्स और माइनस टू। सबसे पहले आप x की जगह टू रिप्लेस करके रखिए। X की जगह हम टू रिप्लेस करते हैं। X की जगह जब टू रिप्लेस करते हैं तो यहाँ पे टू, टू की power three minus four, two की power two plus five, two और माइनस टू। आप इसको सॉल्व कीजिए। टू की power three eight, two two की power four, four four the sixteen plus ten और माइनस टू। पी टू की वैल्यू आ जाएगी, ये प्लस ये प्लस एटीन माइनस एटीन, तो पी टू हमारा आ गया जीरो। तो इसका मतलब ये हुआ कि पी की x की वैल्यू टू रखने पे जीरो आ रहा है, तो ये इसका गिवन polynomials का जीरो है। अब वन रख के देखते हैं। Again P x, P x हमारा x की power three minus four x की पावर टू प्लस का फाइव एक्स और माइनस टू है। अब x की जगह हम रिप्लेस करते हैं वन को, x की जगह रिप्लेस करते हैं वन को, वन, वन की पावर थ्री माइनस फोर, एक की पावर दो प्लस फाइव, वन माइनस का टू, वन ये माइनस का फोर प्लस का फाइव माइनस का टू, सिक्स माइनस सिक्स, ये हमारा आंसर आ गया जीरो। तो ये भी गिवन polynomials का जीरोस है। अब नेक्स्ट देखिए वो भी एक है, तो ये भी गिवन polynomials का जीरो होगा, तो इसका मतलब पी वन ये भी इक्वल होगा जीरो के। तो इस प्रकार ये तीनों टू, वन और वन इस गिवन पॉलिनोमियल क्यूबिक polynomials के जीरो है। अब हमें इसको वेरीफाई करना है, हमें वेरीफाई करना है जीरोस और जो कोफिशिएंट होते हैं उनके बीच। जीरोस और कोफिशिएंट, सबसे पहले आप जीरोस देखिए, आपके जीरोस क्या है टू, वन एंड वन, और जो हमारी इक्वेशन है एक्स की पावर थ्री माइनस फोर एक्स की power two plus five x minus का टू। अब हम इसको देखते हैं, वेरीफाई करते हैं। पहले हम निकालते हैं sum of zero, sum of zero of alpha plus beta plus gamma, alpha plus beta plus gamma. Sum of zeros two plus one plus one, तो alpha plus beta plus gamma ये आ गया फोर। सम ऑफ जीरोस होता है, सम ऑफ जीरो होता है माइनस बी अपॉन में ए, और ये हमारे माइनस बी अपॉन में ए के इक्वल है। माइनस बी देखिए ये माइनस और ये माइनस, माइनस से माइनस कट जाएगा, बी है फोर अपॉन में वन, तो फोर अपॉन में वन यानी कि one. Sum of zeros four है जो कि माइनस बी अपॉन में वन के बराबर है, तो इसका मतलब ये हमारा वेरीफाई हो गया। अब हमें निकालना है product of zeros, product of zeros. तो प्रोडक्ट ऑफ जीरोस जो हमारे जीरोस हैं उनका इंटू कीजिए वन वन और ये वन, ये आपका आ जाएगा टू, जो कि इक्वल है। प्रोडक्ट ऑफ जीरोस होता है माइनस डी अपॉन में ए, माइनस डी अपॉन में ए, हमारा डी है माइनस का टू, माइनस से माइनस कट जाएगा तो टू अपॉन में वन, यानी कि हमारा आंसर टू ही आएगा। तो प्रोडक्ट ऑफ जीरोस इक्वल है टू के, जो माइनस डी अपॉन में ए के बराबर है। तो ये भी हमारा वेरीफाई हो गया। अब हमें निकालना है sum of product of two zeros, sum of product of two zeros यानी alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha. अब हमें इसका प्रोडक्ट ऑफ जीरोस निकालना, तो पहले लिखेंगे two into one plus one into two, sorry one into one plus one into two. Solve कीजिए, टू प्लस वन प्लस टू, ये हमारा आ जाएगा फाइव। और ये फाइव किसके बराबर है, ये हमारा है सी अपॉन में ए के, क्योंकि जो sum of product of two zeros जो होते हैं वो होते हैं सी अपॉन में ए, यानी कि फाइव अपॉन में वन। तो हमारा आंसर भी आ रहा है फाइव अपॉन में वन, यानी कि फाइव, यानी कि ये हमारे रिलेशनशिप वेरीफाई हो गया, सम का भी वेरीफाई हो गया, प्रोडक्ट का भी वेरीफाई हो गया। तो इस तरीके से वो गिवन पॉलिनोमियल के जीरोज़ हैं और हमारा ये वेरीफाई भी हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करके देखते हैं। देखिए सेकंड क्वेश्चन में बोल रहा है find the cubic polynomial with the sum sum of product of its zeros taken two at a time and the product of its zero as two minus seven minus fourteen respectively. ये कह रहा है कि हमें क्यूबिक पॉलिनोमियल निकालना जिसके जीरोस का सम तो ये है, प्रोडक्ट ऑफ टू जीरोस का सम ये है और प्रोडक्ट का सम ये है, यानी कि हमारे को ये दे रखा सम दिया हुआ है, प्रोडक्ट दिया हुआ है और टू जीरोस के प्रोडक्ट का हमें सम भी दिया हुआ है। तो इस तरीके से हमें इसको यूज करके हमें क्यूबिक पॉलिनोमियल निकालना है। तो इस सवाल में सबसे पहले हमें लेट कर लेते हैं, लेट हमें क्यूबिक पॉलिनोमियल निकालना है तो लेट कर लेते हैं क्यूबिक पॉलिनोमियल। पहले हम निकाल लेते हैं क्यूबिक, लेट कर लेते हैं क्यूबिक पॉलिनोमियल। हमारा क्यूबिक पॉलिनोमियल होता है ए एक्स की पावर थ्री, बी एक्स की पावर टू, सी एक्स प्लस में डी। ये हमारा क्यूबिक पॉलिनोमियल, उसको हमने लेट कर लिया है। एंड जीरोज और जो इसके शून्यांक हैं उसको मान लेते हैं अल्फा, बीटा एंड गामा, ये हम इसके जीरोस मान लेते हैं। अब हमें क्योंकि क्यूबिक पॉलिनोमियल में ए की वैल्यू, बी की वैल्यू और सी की वैल्यू और डी की वैल्यू भी निकालनी है। हमें सवाल में क्वेश्चन में दिया हुआ sum of zeros, sum of zeros alpha plus beta plus gamma, sum of zeros दिया हुआ है टू, सम ऑफ जीरोस है यहाँ पे टू और सम ऑफ जीरोस होता है माइनस बी अपॉन में ए, तो ये इक्वल हो जाएगा माइनस बी अपॉन में ए के। इसी तरीके से product of zeros, product of zeros, product of zeros दिया हुआ माइनस का फोर्टीन, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस होता है माइनस डी अपॉन में ए, और हमें दिया हुआ sum of zeros, product of its two zero alpha into beta plus beta into Gamma plus gamma into alpha, ये हमें दिया हुआ है माइनस का सेवन, तो यहाँ पे आप लिखिए माइनस का सेवन, और ये होता है सी अपॉन में ए के इक्वल, ये होता है सी अपॉन में ए के इक्वल। तो इस तरीके से यहाँ से हम ए बी और सी की वैल्यू निकाल लेते हैं। देखिए माइनस बी अपॉन में ए, तो इसको हम टू अपॉन में वन लिख सकते हैं, इसी तरीके से माइनस फोर्टीन अपॉन में वन लिख सकते हैं, इसी तरह से माइनस सेवन अपॉन में वन लिख सकते हैं। तो इस प्रकार हम ए की वैल्यू, बी की वैल्यू और सी की वैल्यू, डी की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए ए की वैल्यू क्या आएगी, ए की वैल्यू वन है, ए की वैल्यू वन, बी ये माइनस का बी है, माइनस बी किसके इक्वल है, टू के, तो माइनस का बी यानी कि माइनस का टू, तो बी की वैल्यू आएगी माइनस टू के, ये माइनस से माइनस कट जाएगा, डी की वैल्यू है फोर्टीन और सी की वैल्यू है माइनस सेवन, सी की वैल्यू आ जाएगी माइनस सेवन और डी इक्वल आ जाएगा हमारे फोर्टीन के। तो इस तरीके से हमें ए बी सी और डी की वैल्यू मिल गई। हमने जो क्यूबिक पॉलिनोमियल माना था, हमारा क्यूबिक पॉलिनोमियल था ए एक्स की पावर थ्री, बी एक्स की power two, C x plus में डी। आप ए की जगह ए बी सी और डी को रिप्लेस कर दीजिए। ए की जगह वन यानी कि केवल एक्स की पावर थ्री प्लस बी की जगह माइनस का टू, आप यहाँ पे बी की जगह माइनस का टू एक्स की पावर टू प्लस सी की जगह माइनस का seven minus seven x plus D की जगह फोर्टीन। इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो x की power three minus two x की power two minus seven x plus का फोर्टीन, ये हमारा क्यूबिक पॉलिनोमियल आ जाएगा। तो इस तरीके से सवाल सॉल्व हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट करते हैं। थर्ड क्वेश्चन में देखिए, थर्ड क्वेश्चन में कह रहा है if the zeros of the polynomial, एक पॉलिनोमियल है, इसके जीरोस हमें ए माइनस बी, ए और ए प्लस दिए हैं, तो हमें फाइंड करना है ए और बी की वैल्यू। polynomials दिए हुए हमें, क्यूबिक पॉलिनोमियल दिया हुआ है, उसके जीरोस दिए हैं, तो हमें ए और बी की वैल्यू निकालनी है। सबसे पहले देखिए हमारा पॉलिनोमियल क्या है, हमारा पॉली क्यूबिक पॉलिनोमियल जो है हमारा, इसको पी एक्स मान लीजिए, ये हमारा एक्स की पावर थ्री, थ्री एक्स की power two plus x plus का वन है, और हमारे जीरो, इसको कंपेयर कीजिए पहले, कंपेयरिंग विथ, हम एक क्यूबिक पॉलिनोमियल बना लेते हैं। क्यूबिक पॉलिनोमियल पी एक्स की पावर थ्री प्लस क्यू एक्स की power two plus R x plus में एस, ये एक हम क्यूबिक पॉलिनोमियल मान लेते हैं। जनरली हम ए एक्स की पावर तीन, बी एक्स, ए एक्स की पावर तीन, बी एक्स की पावर टू और सी एक्स प्लस को डी मानते हैं, पर यहाँ हमारे जीरोस भी ए बी के फॉर्म में है, इसलिए हमें इसको क्यूबिक पॉलिनोमियल को पी क्यू और आर के फॉर्म में मानना पड़ा। जब हम इसको इससे कंपेयर करते हैं तो हमारी जो पी की वैल्यू है, पी हमारे किसके इक्वल है, वन के। पी एक्स की पावर तीन का कोफिशिएंट है और यहाँ एक्स की पावर तीन का कोफिशिएंट एक है। इसी तरीके से क्यू एक्स की पावर टू का कोफिशिएंट है, यहाँ एक्स की पावर टू का कोफिशिएंट है माइनस का थ्री, ये माइनस का थ्री, आर एक्स का कोफिशिएंट है तो एक्स का कोफिशिएंट है वन और एस हमारा कांस्टेंट है तो एस को हम मानेंगे वन। हमारे जीरोस दिए में जो हमें जीरोस गिवन है वो है ए माइनस बी, ए और ए प्लस बी, ये हमें जीरोस दिए हैं। तो हमें ए और बी की वैल्यू निकालनी है। तो सबसे पहले हम सम ऑफ जीरोस देखते हैं। सम ऑफ जीरोस, देखिए सम ऑफ जीरोस होता है माइनस बी अपॉन में ए, पर हमने जो पॉलिनोमियल बनाया वो पी क्यू के फॉर्म में बनाया तो माइनस क्यू अपॉन में पी हो जाएगा। Sum of zeros minus Q upon में पी। और हमारे सम ऑफ जीरोस क्या होंगे, अल्फा बीटा और ये गामा, यानी कि ए माइनस बी प्लस में A plus A plus B, ये हमारा हो गया सम ऑफ जीरोस यानी कि शून्यांकों का योग। ये किसके बराबर होता है, माइनस बी अपॉन में ए, पर यहाँ पर हमने क्यू अपॉन में पी माना क्योंकि जो हमारे जीरोस है वो भी ए बी के फॉर्म में है, इसलिए जो क्यूबिक पॉलिनोमियल है हमने उसको पी क्यू के फॉर्म में माना है। माइनस क्यू माइनस क्यू यानी कि माइनस का तीन माइनस और ये माइनस का थ्री अपॉन में पी, पी की वैल्यू है वन, माइनस क्यू अपॉन में पी। यहाँ पे देखिए बी से बी कट जाएगा, three A equal to minus minus plus three, तो ए की वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी वन, ए की वैल्यू हमारे यहाँ पर आ गई वन, तीन इसके नीचे जाएगा, तीन अप, थ्री अपॉन में थ्री कट जाएगा तो ए की वैल्यू वन आ जाती है। तो ए की वैल्यू हमारे पास आ गई। अब हम यहाँ निकालते हैं product of zeros, product of zeros, product of zeros होता है माइनस, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस होता है माइनस डी अपॉन में A, product of zeros minus D upon में ए, पर हमने यहाँ पे पी क्यू और आर के फॉर्म में माना है तो आप यहाँ पे लिखेंगे एस अपॉन में पी, माइनस एस अपॉन में पी। तो ये माइनस डी अपॉन में ए या माइनस एस अपॉन में पी, क्योंकि क्यूबिक पॉलिनोमियल हमने पी क्यू आर और एस के फॉर्म में माना तो उसको डी यानी कि माइनस एस अपॉन में पी के फॉर्म में चला जाएगा। तो आप इसको काट दीजिए, तो माइनस एस अपॉन में P, product of zeros A minus B, A और ए प्लस बी, ये हमारे जीरोस थे, इनका प्रोडक्ट इसके बराबर है माइनस एस अपॉन में पी, एस है वन और पी है वन, माइनस वन अपॉन में वन। अब इसको सॉल्व कीजिए, ए की वैल्यू वन आ चुकी है, आप यहाँ पे वन रखिए, one minus B one, one plus B equal to minus का वन। सॉल्व कीजिए यहाँ पर, जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये एक बार माइनस में एक बार प्लस में, ए माइनस बी और ए प्लस बी, तो ये हमारा एक आइडेंटिटी बन गई, ए स्क्वायर माइनस का B square, A square minus का बी स्क्वायर, ये इक्वल टू माइनस का वन। बी को आप उस तरफ भेज दीजिए और ए को वन को इस तरफ ले आइए, तो ये हो जाएगा B square equal to one plus में one, B square equal to आपका टू आ जाएगा और बी की वैल्यू आ जाएगी प्लस माइनस रूट में टू। तो इस तरीके से बी की वैल्यू आ गई प्लस माइनस रूट में टू और ए की वैल्यू आ जाएगी वन। तो देखिए इस क्वेश्चन में सबसे पहले हमें क्यूबिक पॉलिनोमियल बनाना है। क्यूबिक पॉलिनोमियल को हम ए बी के फॉर्म में नहीं लिख सकते क्योंकि हमारे जीरो से वो पहले से ए बी के फॉर्म में है, तो थोड़ी सी कंफ्यूजन हो जाएगी सॉल्व करते समय। तो आप इसको पी क्यू आर और एस के फॉर्म में मान लीजिए। पी की वैल्यू कंपेयर कीजिए, क्यू की वैल्यू, आर की वैल्यू और एस की वैल्यू कंपेयर कीजिए। फिर आप सबसे पहले सम ऑफ जीरोस निकालिए। सम ऑफ जीरोस होता है माइनस बी अपॉन में ए, पर हमने यहाँ तो क्यू माना तो क्यू माइनस क्यू अपॉन में पी, यहाँ से आपकी ए की वैल्यू आ जाएगी। फिर आप प्रोडक्ट ऑफ जीरोस निकालिए। प्रोडक्ट ऑफ जीरोस जो हमारे प्रोडक्ट है उसका जीरो, जो हमारे जीरोस है उनका प्रोडक्ट, और ये होता है सी अपॉन में ए यानी कि माइनस का एस, माइनस डी अपॉन में यानी कि माइनस का एस अपॉन में पी। तो एस माइनस का वन अपॉन में वन, सॉल्व कीजिए इसको, यहाँ पे आइडेंटिटी लग जाएगी ए माइनस बी और ए प्लस बी है तो A square minus B square का आइडेंटिटी लग जाएगी। बी को यहाँ छोड़ दीजिए, ए के वन ले जाइए तो वन टू हो जाएगा, यहाँ पे B square equal to two, तो बी की value plus minus root two. तो इस तरीके से ए और बी की वैल्यू हमारी आ जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। फोर्थ क्वेश्चन में बोला गया है if two zeros of the polynomial, ये हमारा पॉलिनोमियल है, इसके टू जीरोस ये गिवन है, फाइंड द अदर जीरोस। तो हमें और जीरोस निकालने हैं। देखिए यहाँ पे डिग्री है फोर, अगर डिग्री फोर है तो इसके solution भी चार होंगे, यानी कि इसके चार जीरो निकलेंगे। अगर डिग्री तीन होती है तो तीन जीरोस होते हैं, दो होती है तो दो जीरोस। तो यहाँ पे डिग्री चार है तो यहाँ पे इसके चार solution यानी कि चार जीरोस निकलेंगे, जिसमें से दो जीरोस हमें गिवन है, एक प्लस में और एक माइनस में, तो हमें अदर जीरोस निकालने हैं। तो सबसे पहले जो हमें गिवन दे रखा है जीरोस, उस गिवन जीरोस से पहले हमें क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बना लेना है। पहले हमें जो जीरोस दिए हैं उसको देखते हैं। जीरोस जो हमें जीरोस दिए हुए हैं वो हैं two plus minus root three, ये हमें जीरोस दिए। इस जीरोस से पहले हम क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बना लेते हैं। तो हमारी जो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल होगी, पहले हम क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बना लेते हैं, द्विघात समीकरण। द्विघात समीकरण यानी कि x की power two minus sum of zeros, शून्यांकों का योग, sum of zeros x plus product of zeros, product of zeros. तो सबसे पहले हम इस जो हमारे को जीरोस दिए हैं उससे हम क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बना लेते हैं। यहाँ जाएगा x की power two plus sum of zeros, इनका आप सम कर लीजिए, टू प्लस रूट थ्री फिर plus two minus root three, क्योंकि एक बार प्लस में है और एक बार माइनस में है। एक्स, इसी तरीके से आप प्रोडक्ट कर लीजिए, two plus root three two minus root three, ये हमारा आ जाएगा प्रोडक्ट ऑफ जीरो। अब इस इक्वेशन को सॉल्व कर लेते हैं। एक्स की पावर टू माइनस माइनस रूट तीन से माइनस रूट तीन कट गया, टू और टू फोर, क्या आ जाएगा आपका फोर एक्स प्लस, इसको सॉल्व करेंगे ए प्लस बी और ए माइनस बी, यहाँ पर आइडेंटिटी लग जाएगी तो ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर, तो ये आपका हो जाएगा टू का स्क्वायर फोर और माइनस थ्री, टू का square four A square minus B square. तो सॉल्व कीजिए एक्स स्क्वायर माइनस का फोर एक्स प्लस का वन, ये हमारी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बन गई two plus minus root three की, क्योंकि ये जीरोस हैं तो ये भी गिवन polynomials का जीरो होगा। तो x की power two minus four x plus में one is zeros of given polynomial. तो गिवन पॉलिनोमियल का ये एक जीरो होगा। अब हमें सबसे पहले हमने इसके क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल निकाले, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल हमारा आ गया x की power two minus four x plus का वन। अगला स्टेप है हमारा, जो हमारे पास जो पॉलिनोमियल है इस पॉलिनोमियल को हमारे हमें अपने क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल से डिवाइड करना है। जो हमें पॉलिनोमियल दिया गया है इसको जो हमने क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बनाना है उससे इसको डिवाइड करना है। डिवाइड करके हमारा आंसर आ जाएगा। चलिए डिवाइड करते हैं। तो अब हमें जो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल हमने बनाया है उसको इससे डिवाइड करना है। तो पॉलिनोमियल को क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल से डिवाइड करते हैं। देखिए यहाँ x की पावर टू है, ये x की पावर चार है। इन दोनों को इक्वल करने के लिए इसको x की पावर टू से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी। तो पहले आप इसको x की पावर टू से मल्टीप्लाई कीजिए, x की पावर टू मल्टीप्लाई कीजिए, इसकी मल्टीप्लाई से करेंगे x की पावर फोर, ये माइनस ये plus, plus minus minus four की मल्टीप्लाई x की पावर टू से माइनस फोर एक्स की पावर टू, ये प्लस ये प्लस प्लस एक्स की पावर टू। इसके बाद आप सब्ट्रैक्ट कर लीजिए, माइनस कर लीजिए, साइन चेंज, ये माइनस ये माइनस है तो प्लस, प्लस है तो ये माइनस, कट गया ये। अब ये माइनस है ये प्लस है, प्लस माइनस माइनस होता है, छः में से चार गए तो माइनस का दो एक्स की पावर थ्री, ये माइनस ये माइनस ट्वेंटी सेवन एक्स की power two plus one thirty eight minus thirty five. अब देखिए ये एक्स प्लस है और ये माइनस है, प्लस माइनस माइनस, आप यहाँ पे माइनस लगाइए। अब कंपेयर कीजिए, एक्स की पावर टू है, ये एक्स की पावर थ्री है, तो हमें एक एक्स से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी और इसका कोफिशिएंट कुछ भी नहीं है पर इसका कोफिशिएंट दो है, तो हमें टू और सिंगल एक्स से इसकी मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी। इसकी मल्टीप्लाई से करेंगे तो माइनस टू एक्स की पावर थ्री, ये माइनस ये minus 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 plus plus two four the eight, eight x की पावर टू, फिर ये प्लस ये minus plus minus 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 का टू एक्स माइनस का टू एक्स।
साइन चेंज कर दीजिए, ये माइनस है तो प्लस हो जाएगा, प्लस है तो माइनस, ये माइनस है तो ये प्लस, ये कट गया। माइनस माइनस प्लस होते हैं, ये आ गया माइनस का थर्टी फाइव एक्स की पावर टू, ये प्लस ये plus, plus one forty x minus thirty five. फिर देखिए ये माइनस है और ये प्लस है, प्लस माइनस माइनस होता है, माइनस, यहाँ x की पावर टू और ये भी x की पावर टू दोनों इक्वल है, कोफिशिएंट माइनस थर्टी फाइव है, तो पहले इसको माइनस थर्टी फाइव से मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो यहाँ पर आप लिखिए थर्टी फाइव। अब माइनस थर्टी फाइव से इसकी multiply, minus thirty five x की power two minus minus plus thirty five की मल्टीप्लाई फोर से करेंगे तो plus one forty x minus plus minus minus का थर्टी फाइव। साइन चेंज कर लीजिए, ये प्लस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस, ये कट गया, ये कट गया, ये कट गया, ये आपका रिमाइंडर आ गया जीरो। तो पहले जीरोस तो ये थे जो two plus plus minus root three में दिया हुआ था, और एक जीरोस हमारे पास ये है x की power two minus two x और माइनस थर्टी फाइव। तो हमें अदर्स जीरो निकालने थे, तो अदर्स जीरो, अदर्स जीरो में आप इसके फैक्टर कर लीजिए, जो हमारा क्वोशंट आया, क्वोशंट आया x की पावर टू, टू एक्स और माइनस थर्टी फाइव, आप इसके फैक्टराइज कर लीजिए। क्या फैक्टर करते हैं तो ये x की power two minus seven x plus का five x minus thirty five, यहाँ पर आप x कॉमन ले लीजिए तो यहाँ बचेगा x माइनस का सेवन प्लस फाइव कॉमन ले लीजिए तो x माइनस का सेवन। तो इस तरीके से हमारा x माइनस सेवन और x प्लस में फाइव इसका फैक्टर आ जाएगा। क्योंकि हमें जीरोस निकालने थे तो हमें जीरोस जो मिलेंगे वो x minus seven equal to zero, तो x की वैल्यू सेवन आ गई, x प्लस में फाइव इक्वल टू जीरो तो x की वैल्यू माइनस फाइव आ गई। तो इस तरीके से हमें इसमें जीरोस निकालने थे, तो जीरोस अदर जीरो आ गए सेवन और माइनस का फाइव, तो ऑल जीरोस हमारे आ गए। तो हमारे ऑल जीरोस होंगे, पहला होगा two plus minus root three, दो तो हमारे ये हो गए माइनस का फाइव और सेवन। तो इस तरीके से हमारे इसके चार जीरोस आ गए। देखिए इस क्वेश्चन में क्या करना था, सबसे पहले आपको जो क्वेश्चन दिया हुआ है जीरोस दिए हुए हैं, इस जीरोस को पहले क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल में इन्वर्ट कन्वर्ट करना था। क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल एक्स की power two minus sum of zeros plus product of zeros होता है, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पर हम यहाँ sum of zeros product of zeros निकालते हैं तो हमारी इक्वेशन बन जाती है। जो हमारी इक्वेशन बनती है इस इक्वेशन को हम गिवन पॉलिनोमियल को उस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल से हम डिवाइड कर देते हैं। तो डिवाइड करने के बाद जो हमारा क्वोशंट आता है, अब उस क्वोशंट का आप फैक्टर कर लीजिए। क्वोशंट के फैक्टर आते हैं एक्स माइनस सात, एक्स प्लस सात, तो एक्स की वैल्यू सात और एक्स की वैल्यू माइनस पाँच, तो ये हमारे चार के चार जीरोस आ गए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। देखिए फिफ्थ क्वेश्चन में कह रहा है इफ़ द polynomial x की पावर चार, सिक्स एक्स की पावर थ्री, सिक्सटीन एक्स की power two, twenty five x plus में टेन डिवाइडेड बाय दिस, अगर इस पॉलिनोमियल को इस पॉलिनोमियल से डिवाइड किया जाता है तो हमारा रिमाइंडर x प्लस में ए बचता है। तो हमें फाइंड करना है k और a की वैल्यू, यानी कि जब हम इसको इससे डिवाइड करते हैं तो हमारा रिमाइंडर x प्लस में a के फॉर्म में आता है। तो हमें k और a की वैल्यू निकालनी है। सबसे पहले हम इसको डिवाइड करके देखते हैं। देखिए डिवाइड करते हैं x की पावर टू और इसको डिवाइड करते हैं। यहाँ पे x की पावर टू है, यहाँ x की पावर चार है, तो यहाँ पे हमें x की पावर टू से इसकी मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी। पहले हम इसकी मल्टीप्लाई करते हैं, इसकी मल्टीप्लाई से करेंगे तो x की पावर फोर, इसकी मल्टीप्लाई से करेंगे माइनस टू एक्स की पावर थ्री, इसकी मल्टीप्लाई से करेंगे प्लस के एक्स की पावर टू। इसके बाद आप साइन चेंज कर दीजिए, ये प्लस है माइनस माइनस है प्लस प्लस है माइनस है, बढ़िया। छः में से दो गए तो माइनस चार एक्स की पावर थ्री, ये प्लस, ये x की पावर दो, ये भी x की पावर दो, आप x की पावर दो कॉमन ले लीजिए तो आ जाएगा सिक्सटीन माइनस के एक्स की पावर दो minus twenty five x plus का टेन। यहाँ पर आप x की पावर टू कॉमन ले लीजिए तो सिक्सटीन माइनस के हो जाएगा। अब यहाँ पे माइनस है, ये प्लस है, प्लस माइनस माइनस, तो यहाँ पे आप माइनस लगाइए। अब यहाँ पे फोर और यहाँ पे इसका कोफिशिएंट एक है, इसका कोफिशिएंट फोर है, तो आप यहाँ पे पहले फोर लिखिए, x की पावर टू और ये x की पावर थ्री है, तो एक x इसकी मल्टीप्लाई कर लीजिए। अब इसकी मल्टीप्लाई से करेंगे तो माइनस फोर एक्स की पावर थ्री, ये माइनस ये minus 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 plus four two the eight, eight, इसकी मल्टी इसकी मल्टीप्लाई से करेंगे फोर एक्स की power two, four two the eight, eight x की पावर टू, ये माइनस ये plus plus minus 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 लगाइए, चार की मल्टीप्लाई इससे करेंगे तो फोर के एक्स माइनस का फोर के एक्स। अब इसके बाद आप साइन चेंज कर दीजिए, साइन चेंज करेंगे इसके, ये माइनस है ये प्लस हो जाएगा, प्लस है तो माइनस, ये माइनस है तो ये प्लस, साइन चेंज कर दीजिए, ये कट गया। अब ये प्लस है ये माइनस है, फिर यहाँ पर आप x की पावर टू को कॉमन ले लीजिए। जब हम यहाँ पे x की पावर टू को कॉमन लेते हैं, x की पावर टू कॉमन ले लीजिए, तो सोलह में से आठ गए, आठ माइनस के, ये आपका आंसर बचेगा। सोलह में से आठ गए, आठ माइनस के और x की पावर टू माइनस ये ट्वेंटी फाइव एक्स और यहाँ पे फोर के एक्स है, यहाँ पर भी आप x कॉमन ले लीजिए, यहाँ पर आपका आंसर आएगा ट्वेंटी फाइव माइनस फोर के और ये x प्लस का टेन।
इसके बाद देखिए यहाँ पर ये प्लस है, ये भी प्लस है, दोनों प्लस प्लस है, तो आप यहाँ पे प्लस लगाइए। प्लस लगाने के बाद आप इसको देखिए यहाँ पे एट माइनस के है, तो इसकी मल्टीप्लाई एट माइनस के होगी, क्योंकि इसकी एक्स की पावर टू पहले से है, तो इसका कोफिशिएंट एट माइनस के है, तो इसका कोफिशिएंट एक है, तो यहाँ पर आप एट माइनस के से इसकी मल्टीप्लाई, एट माइनस के से इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो एट माइनस के का whole square, x square sorry, ये प्लस ये माइनस, प्लस माइनस माइनस टू की मल्टीप्लाई इससे करेंगे तो टू एट द सिक्सटीन, या आप टू बाहर ले लीजिए कॉमन, इसकी मल्टीप्लाई से करेंगे टू एट माइनस के, ये हमारा हो जाएगा एक्स। फिर इसकी मल्टीप्लाई से करेंगे plus eight minus k into k, ये हो जाएगा। अब इसके बाद आप इसको सॉल्व कीजिए, साइन चेंज कीजिए, ये प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस है तो ये प्लस, ये प्लस है तो माइनस, ये तो कट गए। ऊपर से उतारेंगे आप माइनस का पच्चीस माइनस पच्चीस four k x plus two eight minus k x, फिर यहाँ पे उतारिए आप माइनस एट के इंटू के प्लस का टेन। अब इसको आप पहले सॉल्व कर लीजिए। इसको सॉल्व करेंगे, ये माइनस है, माइनस का ट्वेंटी फाइव माइनस माइनस का ट्वेंटी फाइव एक्स, इसकी मल्टीप्लाई से करेंगे तो minus minus plus four k x eight to the sixteen x, इससे करेंगे माइनस का टू के एक्स इंटू में इसकी मल्टीप्लाई से कीजिए माइनस आठ के प्लस का के की पावर टू प्लस का टेन। इस सवाल में सबसे पहले आप इसको अच्छी तरीके से सॉल्व कर लीजिए, ये भी x है और ये भी x है, इन दोनों को आप सॉल्व कीजिए, पच्चीस एक्स और सोलह एक्स, पच्चीस एक्स और ये सोलह एक्स, पच्चीस एक्स में से सोलह एक्स गए तो माइनस का नाइन एक्स, ये टू के एक्स है और यहाँ पर ये फोर के एक्स और यहाँ पे टू के एक्स, फोर के में से टू के जाएगा तो प्लस का टू के एक्स, ये हमारे सॉल्व हो गए यहाँ तक। अब यहाँ पे देखिए ये माइनस का आठ के प्लस का के की पावर टू और प्लस यहाँ पे टेन है। अब इसको दो भागों में डिवाइड कर लीजिए, यहाँ पे के और यहाँ पर, यहाँ पर एक्स और यहाँ पर के के फॉर्म में। तो हमारा जो रिमाइंडर आया, आया था नाइन प्लस में टू के एक्स लिख लीजिए, माइनस को आप माइनस या इसको पहले प्लस कर लीजिए, बात वही पड़ेगी, आप पहले प्लस लिख लीजिए, प्लस के की पावर टू माइनस आठ के प्लस का टेन, ये दो फॉर्म बन गए। ये हमारे इसके जीरोस आ गए, जीरो सॉरी ये हमारे इसके शेषफल यानी कि ये हमारा इसका रिमाइंडर आ गया। बट बुक में हमें क्या दिया हुआ था, बुक में दिया हुआ था बट जो हमारा ये हमारा रिमाइंडर है, और बुक में हमें रिमाइंडर दिया था x प्लस में a। बुक में हमारा रिमाइंडर है x प्लस में a के फॉर्म में, जो किसके इक्वल होना चाहिए, माइनस नाइन प्लस में टू के एक्स प्लस में के की पावर टू माइनस आठ के प्लस का टेन। अब आप इसको कंपेयर कीजिए, x से कंपेयर कीजिए, x का कोफिशिएंट एक है और यहाँ पर x का कोफिशिएंट है माइनस का नाइन प्लस में टू, और यहाँ पर a इसके इक्वल होगा। तो x से कंपेयर करेंगे तो x इक्वल टू ये आएगा और a के इक्वल टू ये आएगा। अब हम इसको सॉल्व करते हैं। देखिए अब जब हम इसको कंपेयर करते हैं तो कंपेयर करने पे देखते हैं यहाँ पर हमें x की वैल्यू, यहाँ पर देखिए x का कंपेयर करते हैं तो इसका कोफिशिएंट एक है और इसका कोफिशिएंट है माइनस नाइन, यानी कि आप ऐसे लिख सकते हैं x इक्वल टू दिस, तो माइनस नाइन प्लस में टू के, इसका कोफिशिएंट एक के बराबर है क्योंकि इसका कोफिशिएंट एक है और इसका कोफिशिएंट है माइनस नाइन प्लस में टू के, तो ये हमारी पहली वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर। दूसरे में देखिए ए किसके इक्वल होगा, ए इक्वल होगा के की power two minus eight के प्लस में टेन के बराबर होगा। आप यहाँ से के की वैल्यू निकाल लीजिए, टू के इक्वल टू वन प्लस में nine, two के इक्वल टू टेन, के की वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी हमारी फाइव, के की वैल्यू फाइव आ गई। फाइव को आप यहाँ पे पुट कर दीजिए तो ए इक्वल टू फाइव की पावर टू, यहाँ पे आप लिखिए फाइव प्लस का ten, A equal to twenty five forty plus में ten, A equal to thirty five minus का फोर्टी, तो ए की वैल्यू हमारी आ जाएगी यहाँ पर माइनस का फाइव। तो इस तरीके से ए की वैल्यू यहाँ पर हमारी ए की वैल्यू पाँच है और ए की वैल्यू माइनस का फाइव है। तो इस तरीके से हमारी ए के और ए दोनों की वैल्यू आ गई, के की वैल्यू पाँच और ए की वैल्यू माइनस पाँच। तो इस क्वेश्चन में करना क्या था, सबसे पहले आपको इसमें ये बताया गया था, क्वेश्चन में ये बोला गया था कि इस पॉलिनोमियल को अगर इस पॉलिनोमियल को अगर इस पॉलिनोमियल से डिवाइड किया जाता है तो हमें ए और ए की वैल्यू निकालनी है। सबसे पहले आप डिवाइड कीजिए, डिवाइड को थोड़ा सावधानी से कीजिएगा। डिवाइड करने के बाद जो आपका रिमाइंडर बचता है, आपका जो रिमाइंडर बचता है वो रिमाइंडर ये बचेगा। इस रिमाइंडर को आप अच्छी तरीके से सॉल्व कर लीजिए। सॉल्व करने के बाद आप एक्स वाले को अलग कर लीजिए, जो भी आपके साथ एक्स है, जिनके साथ भी एक्स है आप उसको पहले सॉल्व कर लीजिए। ये आपका आएगा नाइन एक्स प्लस का टू के एक्स। यहाँ पर आप एक्स कॉमन ले लीजिए, प्लस में बाकी जो बचा हुआ आपको साइड में लिख लीजिए। हमारा रिमाइंडर ये आ गया, पर रिमाइंडर किसके फॉर्म में था, एक्स प्लस ए के फॉर्म में था। तो यहाँ पर एक्स का कोफिशिएंट कंपेयर करते हैं तो ये दोनों इक्वल होने चाहिए। यहाँ पर एक्स का कोफिशिएंट एक है तो माइनस का नाइन प्लस में टू के बराबर होगा एक के। इसी तरीके से ए की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी के स्क्वायर माइनस आठ के प्लस का टेन। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा के की वैल्यू पाँच और ए की वैल्यू माइनस पाँच आ जाएगी। इस तरीके से आप इस क्वेश्चन की आप प्रैक्टिस कीजिए, आंसर आ जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बोर्ड में पूछा जा सकता है। इस प्रकार आज हमने chapter 2 polynomial को कंप्लीट कर लिया है। नेक्स्ट वीडियो में हम चैप्टर थ्री करेंगे। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो में चैप्टर थ्री के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।